तो अब हम देखते हैं कि माओ का जो किसानों को लेके क्रांति है या कृषक क्रांति, जिसको इंग्लिश में कहेंगे पीजेंट रेवोल्यूशन, उस पे क्या मत है या किस तरह से इन्होंने उस कृषक क्रांति को आगे बढ़ाया एक आइडिया के लेवल पे। और ये आइडिया जो अभी तक किसी भी समाजवादी देश में या किसी समाजवादी चिंतक ने इस तरह का विचार या इस तरह का आइडिया अभी तक नहीं दिया था, ये इनका जेन्युइन आइडिया कह सकते हैं आता है। देखते हैं क्या कहते हैं। He modified the Marxist Leninist idea and rely on the peasants for revolution. Marxist Leninist idea, जिस तरह से हमने देखा कि मार्क्स का जो आइडिया है वो है सर्वहारा वर्ग के क्रांति के बारे में। सर्वहारा वर्ग यूजली इंडस्ट्रियल लेबर है या जो उद्योगों में और शहरों में काम कर रहे हैं। शहर के अंदर एक मिल के अंदर, एक फैक्ट्री के अंदर इस तरह के जो लेबर काम कर रहे हैं वही क्रांति ला सकते हैं सर्वहारा वर्ग की, मार्क्स के अनुसार। मार्क्स के अनुसार जब किसानों की बात आई, उनसे पूछा गया तो वो कहते हैं किसान एक आलू की बोरी की तरह है जो जहां पे रखा जाएगा वहीं पे रहेगा, क्योंकि किसानों की मोबिलिटी बहुत ज्यादा नहीं है, क्योंकि वो किसान अपनी जमीन से जुड़ा हुआ है, वो कहीं और जाके क्रांति नहीं कर सकता, क्योंकि उसकी सोर्स ऑफ इनकम या दूसरी चीजें वहीं पे खेती के साथ, उसकी लैंड के साथ जुड़ी हुई हैं। उसी के साथ साथ अगर हम देखें तो मजदूर जो है वो बदल सकता है, उसके पास ऑप्शंस ज़्यादा हैं, वो एक मिल से दूसरे मिल में जा सकता है, तीसरे मिल में जा सकता है, शहर भी बदल सकता है और बहुत ज़्यादा लैंड को लेके उसके अंदर पोजीशन नहीं होता। तो मार्क्स के अकॉर्डिंग पीजेंट रेवोल्यूशन ला सकते हैं, लेकिन वो मुश्किल है। लेकिन लेनिन जो है वो पीजेंट्स को जोड़ते तो हैं, लेकिन नेतृत्व भी सर्वहारा वर्ग को देते हैं, सर्वहारा वर्ग पे ज्यादा रिलाई करते हैं। वो सर्वहारा वर्ग का मतलब मजदूर जो है उस पे ज्यादा रिलाई करते हैं, और साथ ही साथ वो एक चीज ऐड करते हैं मार्क्सिज्म में, इंटेलेक्चुअल क्लास को, पार्टी को जोड़ देते हैं कि पार्टी में जो बुद्धिजीवी वर्ग होगा वो उस सर्वहारा वर्ग को लीड करेगा। अब इस सर्वहारा वर्ग को लीड करने का जो काम है रसिया के अंदर सक्सेसफुल भी होता है, और 1917 में लेनिन की अगुवाई में जो पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टी वहां की रसिया की, वो रेवोल्यूशन ले आती है। अब लेकिन उसी समय सीख तो रहे हैं माओ, मार्क्स से भी, लेनिन से भी, लेकिन अपनी जो ग्राउंड रियलिटी है उसको नहीं छोड़ते। वो चाइना को अलग से नहीं देख रहे हैं, जिस तरह से रूस के अंदर क्रांति हो गई उसी तरह से चाइना के अंदर वो क्रांति करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। वो कोशिश क्या कर रहे हैं? वो कोशिश ये कर रहे हैं कि चाइना की जो परिस्थितियां हैं, जिसको हम कह सकते हैं ग्राउंड रियलिटी, या वो जो रियल परिस्थितियां हैं उसको देखकर उसके अकॉर्डिंग क्रांति की बात सोचना या क्रांति का विचार देना, उसमें ये विचार नया ऐड करते हैं मार्क्सवादी सिद्धांत में ही। क्योंकि मार्क्सवाद में ही ऐसा नहीं कि मार्क्स के जो क्लास का प्रिंसिपल है या जो डायलेक्टिक प्रिंसिपल है उसके अगेंस्ट में जा रहे हैं, लेकिन यहाँ से जो एग्जैक्टली जो लेबर क्लास वाला आइडिया है उस पर स्टिक ना करते हुए वहां से थोड़ा सा डेविएट करते हैं। मार्क्स के अकॉर्डिंग जैसे हमने बताया, मार्क्स पेजेंट्री और कंजर्वेटिव्स एंड रिएक्शनरी। वो कह रहे हैं कि संकीर्ण विचारधारा के लोग होते हैं। कौन? ये जो पेजेंट्री है, जो किसान होते हैं, क्योंकि किसान एक जगह पे रहते हैं, उनका एक कल्चर होता है, उनकी संस्कृति होती है, वो उससे बहुत ज़्यादा रिवोल्ट नहीं कर सकते। अपनी जो गांव है या वहाँ के जो ट्रेडिशन है, जो परंपरा है, तो जब परंपरा में जो चलता रहेगा, जो कंजर्वेटिव होगा, जो अपने आप को बदल नहीं सकता, वो क्रांति भी नहीं कर सकता। दूसरा रिएक्शनरी है कि उस परंपरा में कोई भी अगर छेड़छाड़ करेगा, हम देखते हैं अलग अलग गांव में देख लीजिए परंपरा गांव की या ट्राइबल्स एरिया की या ऐसे जहाँ पे कि कृषि पे आधारित जो इकॉनमी है वहाँ पे परंपराओं से छेड़छाड़ होने पे बहुत ज़्यादा रिएक्शन होता है, जो इसलिए मार्क्स उन पे भरोसा नहीं करते। Even Lenin relied on the urban proletariat, जैसा हमने बताया था अभी कि शहरी जो मजदूर है उसी पे, अर्बन प्रोलेटेरिएट शहरी मजदूर पे वो रिलाई करते हैं कि वही क्रांति कर सकता है और फाइनली वो क्रांति करके भी दिखाते हैं। Mao's fundamental contribution was that he brought first successful revolution through peasantry. ये उनका पहला कह सकते हैं नया आइडिया है, सक्सेसफुल रेवोल्यूशन, वो भी सोशलिस्ट रेवोल्यूशन जिसको हम कहेंगे समाजवादी रेवोल्यूशन, और वो समाजवादी रेवोल्यूशन किसानों के थ्रू। ये इसलिए माओ को जो मार्क्सवादी हैं वो एक धड़ा मार्क्सवाद का, वो उनको महान इसलिए भी मानता है कि ये जो आइडिया है नए तरीके से ग्राउंड रियलिटी पे काम करके उन्होंने उस आइडिया को सक्सेसफुल बनाया। तो ये सक्सेसफुल की वजह से माओ आज के समय में भी दुनिया के तमाम सारे किसान आंदोलनों के लीडर बने रहते हैं। जैसा मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं कि इंडिया के अंदर भी जो माओवाद है कई बार हम न्यूज़ में देखते हैं, सुनते हैं कि माओवादियों ने पुलिस के साथ मुठभेड़ की, माओवादियों ने यहाँ पे माइंस लगा दी, माओवादियों ने वहाँ पे, और कई बार माओवादी खुद मारे गए। इस तरह की न्यूज़ हम लगातार सुनते रहते हैं। तो वो माओवादी कौन है? वो माओवादी यही माओवादी जो माओ के विचारों पे चल के किसान का आंदोलन करके क्रांति लाना चाहते हैं और एक समाजवादी जो समाज है भारत के अंदर वो स्थापित करने की कोशिश करते हैं। ये इनकी थ्योरेटिकल लाइन है। ऑल्दो हम उसमें देख सकते हैं कि अटैक करना या गलत है सही को उसको मोरल जजमेंट हम नहीं करते यहाँ पे, लेकिन वो चीज़ें विचारधारा के नाम पे हम जब बात कर रहे हैं तो उनका विचार किसानों को उनका हक दिलवाना है, क्योंकि हम देखते हैं झारखंड, छत्तीसगढ़ और जो ट्राइबल एरियाज है वहाँ पे जो किसान है या जो आदिवासी हैं उनका बड़ी बड़ी कंपनियां या शहरों से लोग जाके बहुत ज़्यादा शोषण करते हैं। उस शोषण का जो विरोध करते हैं वो माओवादी विचारक जो हैं वहाँ पे उन लोगों आदिवासियों को और वहाँ के जो लोकल किसान उनको यूनाइट करके स्टेट के अगेंस्ट में और बड़े पूंजीपतियों के अगेंस्ट में जो एक्शन लेते हैं, उस एक्शन में हम देखें कई बार कैजुअलिटी होती है दोनों तरफ से। तो हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद क्या कह रहे हैं, this model became relevant for many Afro Asian society. जो हमने बात की कि सिर्फ यहाँ पे नहीं, दुनिया के चाहे अफ्रीका हो, एशिया के अंदर भी जहां हमारे यहाँ हो, नेपाल के अंदर भी हुआ, अभी देखा हमने भूटान के अंदर भी जो सोशलिस्ट रेवोल्यूशन हुए, तो भूटान के अंदर तो पूरी तरह से माओवाद नहीं है, लेकिन नेपाल के अंदर एक बड़ा धड़ा जो है माओवाद का समर्थक है। अफ्रीका के अंदर भी और लैटिन अमेरिका के अंदर भी माओवाद के समर्थक हैं। जो किसान आंदोलन करते हैं वो माओवादियों के समर्थक हैं। He attempted the collectivization of the agriculture. ये जो है ये इनका फेल्यूर भी रहा। आइडिया अच्छा था कलेक्टिवाइजेशन जो सोवियत यूनियन में भी हुआ, जो लेनिन ने किया और उसका सक्सेसफुल इम्प्लीमेंटेशन हुआ और उससे फायदा हुआ और सोवियत यूनियन कृषि जो इकोनॉमी से निकल के इंडस्ट्रियलाइजेशन पे हुआ। माओ ने भी यही कोशिश की, लैंड का कलेक्टिवाइजेशन जो भूमि है सबको मिला दिया और सबको उस पर काम करने के लिए बोला और जो उत्पादन होगा वो उत्पादन सब में बटेगा। कृषि का जो कलेक्टिवाइजेशन हो गया, लेकिन नई साइंटिफिक तकनीकी भी लाएगी। जो साइंटिफिक आइडियाज थे, वैज्ञानिक तरीके से खेती करने की कोशिश की, मशीन का इम्प्लीमेंटेशन, नए बीजों का इम्प्लीमेंटेशन और बहुत चीजें एक साथ की गई। लेकिन उससे हुआ क्या, ये आइडिया जो था ग्रेट लीप फॉरवर्ड का 1958 टू 68 तक, he shifted his idea to introduce the great leap forward. कि ग्रेट लीप फॉरवर्ड अब हमको तेजी से डेवलपमेंट करना है, हमने रेवोल्यूशन ला दिया, अब डेवलपमेंट का पेस तेज करना है, तो टेक्नोलॉजी को यूज करने लगे। लेकिन इसी समय क्या होता है, दोनों चीजें, एक तो कह सकते हैं इनकी किस्मत खराब है और दूसरा इनकी पॉलिसी में भी लूप होल्स रहते हैं। उस लूप होल्स की वजह से जो होता है कि ये जो एग्रीकल्चर का इनका जो आइडिया है वो फेल हो जाता है और जो प्रोडक्शन है वो घट जाता है। कई लोग ऐसा भी बताते हैं कि जो आइडिया कि उन्होंने बोला कि किसी ने साइंटिफिक रिपोर्ट दी कि चिड़िया इतने दाने खा जाती है, कई कुंटल, कई सौ कुंटल खाने दाने खा जाती है, तो उन्होंने बोला कि चिड़िया को मार दो खेतों के आसपास से, तो अब चिड़िया मार दी गई, तो क्योंकि पॉलिनेशन का काम चिड़िया करती है, तो वो चिड़िया मर गई तो पॉलिनेशन नहीं हो रहा, प्रोडक्शन घट गया। इस तरह की तमाम सारे नए बीज लगाए गए। अब हर जगह नए बीज तो सक्सेसफुल नहीं होंगे, इस लैंड में जो बीज सक्सेसफुल होगा दूसरी जगह में वो सक्सेसफुल नहीं होगा। तो लोकल जो बीज होते हैं वो ज़्यादा प्रोडक्शन ज़मीन के अनुसार करते हैं। इन्होंने सोचा ये बीज तो यहाँ पे ज़्यादा प्रोडक्शन दे रहा है, वहाँ भी उसको लगा दो, तो वो फ्लॉप हो गया, तो प्रोडक्शन काफ़ी कम हो गया। अब प्रोडक्शन कम होने की वजह से और भी खतरा, लगातार पहले ही क्राइसिस थी, रेवोल्यूशन के समय।